दोस्तों, पिछले कुछ हफ्तों के अंदर ही ढाई लाख लोगों ने BSNL की सिम के अंदर पूरे देश से यहाँ पे पोर्ट किया है। और सिर्फ इतना ही नहीं, BSNL ने नए 2.5 मिलियन मतलब BSNL ने नए 25 लाख सब्सक्राइबर्स और अपने साथ में यहाँ पे जोड़ लिए हैं। और इतना ही नहीं, BSNL को अभी 6000 करोड़ की फंडिंग भी मिलने जा रही है सेंटर की तरफ से, जिससे वो 4G के इंफ्रास्ट्रक्चर है, जो 4G के टावर्स हैं, वो पूरी देश में यहाँ पे लगा पाएंगे। तो इन सब खबरों को देख के लगता है कि भाई BSNL के एक बार फिर से अच्छे दिन आने वाले हैं, जैसे कि पहले कभी किसी ज़माने में हुआ करते थे। लेकिन क्या सही में? तो आइए इसके बारे में यहाँ पे बात करते हैं। दोस्तों, हाल फिलहाल में मुझे खबर सुन के काफ़ी ज़्यादा खुशी हुई कि हमारी जो सरकार है वो BSNL को यहाँ पे 6000 करोड़ यहाँ पे एलोकेट करने जा रही है, जिससे कि BSNL पूरे देश के अंदर एक लाख साइट्स के ऊपर अपना जो 4G infrastructure है, जो 4G sites हैं, 4G towers हैं, वो यहाँ पर लगाने जा रहा है। बहुत ही जल्दी डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकॉम मतलब कि डॉट इसकी मंजूरी कैबिनेट से ले भी लेगा और ये पैसे यहाँ पे BSNL को यहाँ पर मिल भी जाएंगे। और ऐसा नहीं है कि BSNL को इतने सारे पैसे पहली बार यहाँ पे मिल रहे हैं। लास्ट ईयर भी BSNL ने यहाँ पे उन्नीस हजार करोड़ का एडवांस ऑर्डर यहाँ पे दिया था टीसीएस और आईटीआई, जो कि हमारी स्टेट ओन्ड कंपनी है, इनको सेम 4G infra लगाने के लिए यहाँ पे डेवलप करने के लिए। और सिंस 2019 थ्री रिवाइवल प्लान्स के अंडर सरकार BSNL के ऊपर 3.22 ट्रिलियन रुपीस का खर्चा यहाँ पे कर चुकी है। और अभी के लिए BSNL का कहना है कि इसी साल अक्टूबर तक वो यहाँ पे अस्सी हजार 4G sites देश के अंदर इंस्टॉल कर देंगे, मतलब अस्सी हजार नए 4G tower देश के अंदर लगा देंगे। और अगले जो बीस हजार टावर्स हैं वो अगले साल मिड 2025 तक यहां पर लगा देंगे। तो कुल मिला के ऐसे एक लाख 4G sites देश के अंदर BSNL की हो जाएगी। और BSNL का यह भी कहना है कि आने वाले टाइम में वो जो यही 4G towers है, 4G sites है, इसे यहाँ पे एनएसए 5G के लिए भी यूज करेंगे, तो मतलब कि 5G भी यहाँ पे वो इन्हीं टावर्स के ऊपर यहाँ पे लॉन्च करेंगे। लेकिन रियलिटी तो ये है, ये खबरें सुनने में जितनी अच्छी, जितनी ज़्यादा फैसिनेटिंग लगती हैं, रियलिटी से उतनी ही दूर यहाँ पर हो जाती हैं। पहले क्या ऐसे बयान आए नहीं है हमारे टेलीकॉम मिनिस्टर जी के, या फिर BSNL की तरफ से ही BSNL यूनियन के टाइम टाइम पे ऐसे बयान आते रहते हैं। लास्ट ईयर भी आया था कि लास्ट ईयर दिसंबर तक वो देश के अंदर सभी जगह 4G launch कर देगी BSNL यहाँ पे, लेकिन ऐसा हुआ तो नहीं। BSNL की हालत अभी कितनी खराब है एक बार उसे जान लेते हैं। तो अगर हम यहाँ पे लास्ट रिपोर्ट्स की देखते हैं तो BSNL का जो मार्केट शेयर है वो यहाँ पर 7.33% है सिर्फ, जो कि दिसंबर 2020 के अंदर 10.72% था। तो मतलब कितनी तेजी से यहाँ पे इनका मार्केट शेयर गिर रहा है। वहीं पे अगर जियो जैसे खिलाड़ियों को देखते हैं तो इनका मार्केट शेयर यहाँ पे बढ़ा है, जो कि अभी के टाइम पे यहाँ पे 4.71% पे पहुंच चुका है। वहीं एयरटेल का मार्केट शेयर भी बढ़ा है, जो कि 29.24% पे यहाँ पे पहुंच चुका है। और कमाल की बात तो ये है कि जो मैंने आपको वीडियो के शुरू में बताया था कि ढाई लाख लोगों ने BSNL के ऊपर पोर्ट कर लिया है, तो ये जो ढाई लाख लोगों ने BSNL के ऊपर पोर्ट किया, आप ऐसे बहुत सारे लोग सोच रहे होंगे भाई एयरटेल और जियो वाले स्विच मार गए होंगे BSNL के ऊपर, तो ऐसा नहीं है, हो सकता है इक्के दुक्के स्विच मार गए होंगे, लेकिन इन्होंने जो थोड़ा सा मार्केट शेयर हाल फिलहाल में पॉइंट कुछ परसेंट का ग्रैब किया है वो यहाँ पे वी का किया है। जी हाँ, जो वी के कस्टमर्स हैं वो यहाँ पे BSNL के ऊपर शिफ्ट किए हैं। एयरटेल और जियो के साथ कुछ नहीं है, एयरटेल और जियो तो अभी भी यहाँ पर मार्केट शेयर गेन ही करते जा रहे हैं।
अब बड़ी दिक्कत की बात यह है कि यही दिक्कत आ जाती है BSNL के साथ में कि भाई जो इनका जो मार्केट शेयर थोड़ा बहुत बढ़ रहा है वो भी वी की तरफ से आ रहा है, मतलब जो वी के कस्टमर हैं वो BSNL के ऊपर शिफ्ट हो रहे हैं। तो ऐसे में अब चीज़ क्या है कि वो कस्टमर इसलिए शिफ्ट हो रहे हैं क्योंकि भाई देखिए जो प्राइस हाइक है ना, जो अभी प्राइस बढ़े थे जियो, एयरटेल और वी के, इसकी वजह से शिफ्ट हो रहे हैं। और वो लोग कर क्या रहे हैं, जैसे ही BSNL की सिम लेते हैं, पोर्ट करते हैं, सबसे मिनिमम वाला रिचार्ज करते हैं। वो आते ही BSNL के ऊपर इस चक्कर में है कि हमें कम पैसे देने पड़ेंगे। और ऐसे भाई टेलीकॉम इंडस्ट्री नहीं चलती है, ऐसे कंपनीज ग्रो नहीं होती हैं। अगर BSNL बहुत ही जल्दी 4G साइट्स पूरे देश में नहीं इंस्टॉल करता है और उसके बाद अपनी प्राइसिंग भी बढ़ाता नहीं है, यही प्राइस रखता है, तो BSNL कभी भी प्रॉफिटेबल नहीं हो सकता। BSNL का एवरेज रिवेन्यू पर यूजर सबसे कम है इंडस्ट्री के अंदर, वो इसी के लिए है कि BSNL के पास एक तो सब्सक्राइबर्स नहीं है, 4G अभी है ही नहीं, और दूसरा भाई रिचार्ज प्लान्स इनके इतने सस्ते हैं कि प्रॉफिट कहां से कमा लेंगे ये। रियलिटी तो ये है ग्राउंड रियलिटी। बाकी आपके क्या विचार है इस पूरी सिचुएशन के बारे में? क्या आपने हाल फिलहाल में प्राइस बढ़ने से बाद में रिचार्ज की BSNL के ऊपर पोर्ट किया है या फिर नई BSNL की सिम खरीदी है? आप कमेंट सेक्शन में अपने विचार बता सकते हैं। और दोस्तों इस वीडियो के लिए इतना है, मुझे उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर से कर देना, चैनल पर नहीं हो पहली बार आया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर से दबा देना। और मैं मिलता हूँ हमेशा की तरह आपसे नेक्स्ट वीडियो तक के लिए बाय एंड टेक केयर।